दोस्तों, यदि आप Pariksha Master पर बिल्कुल नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा इसके पास में स्थित बेल आइकन को भी लाइक कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको। नमस्कार दोस्तों, भारत ने किया दो पृथ्वी दो बैलिस्टिक मिसाइलों का सफल परीक्षण। दोस्तों, भारत ने बुधवार को यानी 16 दिसंबर 2020 को ओडिशा में बालासोर या बालेश्वर के पूर्वी तट से दो पृथ्वी दो बैलिस्टिक मिसाइलों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हो नक्शे के अंदर ये है ये बालेश्वर या बालासोर, इस स्थान से जो है इन बैलिस्टिक मिसाइलों का सफल परीक्षण किया गया है। ये परमाणु संपन्न मिसाइल सतह से सतह पर मार करने में सक्षम है। एक महीने के अंदर पृथ्वी दो मिसाइल का ये परीक्षण किया गया है। अब पृथ्वी दो मिसाइल की विशेषता क्या है वो भी देख लेते हैं। पहली विशेषता तो है पृथ्वी दो मिसाइल 500 से 1000 किलोग्राम भार तक के हथियार को ले जाने में सक्षम है। दूसरी विशेषता है सतह से सतह पर साढ़े तीन सौ किलोमीटर मार करने वाली इस मिसाइल में तरल ईंधन वाले दो इंजन लगाए गए हैं। तीसरी विशेषता है पृथ्वी दो मिसाइल को तरल और ठोस दोनों तरह के ईंधन से संचालित किया जाता है। चौथी है पृथ्वी दो बैलिस्टिक मिसाइल को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने स्वदेशी तरीके से विकसित किया है। अब चलिए दोस्तों जानते हैं आखिर ये बैलिस्टिक मिसाइल है क्या, किसे कहते हैं बैलिस्टिक मिसाइल। बैलिस्टिक मिसाइल किसे कहते हैं? सरल शब्दों में कहा जाए तो जब किसी मिसाइल, हिंदी में प्रक्षेपास्त्र के साथ दिशा बताने वाला यंत्र लगा दिया जाता है तो वे हथियार बैलिस्टिक मिसाइल बन जाता है। इस मिसाइल को जब अपने स्थान से छोड़ा जाता है या कहें दागा जाता है तो ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार अपने पूर्व निर्धारित लक्ष्य पर जाकर गिरता है। जब इस मिसाइल को किसी स्थान से छोड़ा जाता है तो ये बहुत तेज़ी से ऊपर की दिशा की ओर जाती है और फिर गुरुत्वाकर्षण से प्रभावित होकर बहुत तेज़ी से नीचे आती है और नीचे आते हुए ये अपने निर्धारित लक्ष्य को भेद करती है। दरअसल ये मिसाइल छोड़े जाने पर ऊपर जाते हुए ये पृथ्वी के सबसे ऊपर के वातावरण तक जाती है और फिर नीचे आती है। इस मिसाइल के इस तरह से जाने और आने के कारण ही इसे बैलिस्टिक मिसाइल कहा जाता है। इस मिसाइल की मारक क्षमता 5000 किलोमीटर से लेकर 10000 किलोमीटर तक होती है।
इस मिसाइल में जो दिशा यंत्र लगा होता है उसके कारण ये अपने प्रक्षेपण के शुरुआत में ही गाइड कर दी जाती है। उसके बाद जैसे ही ये ऊपर जाती है तो इसका निर्देश पाठ ऑर्बिटल मैकेनिक्स के सिद्धांतों और बैलिस्टिक्स के सिद्धांतों से निश्चित कर दिया जाता है। वर्तमान समय में बैलिस्टिक मिसाइलों को रासायनिक रॉकेट इंजन के द्वारा प्रोपेल किया जाता है। इन मिसाइलों में बहुत बड़ी मात्रा में विस्फोटक को ले जाने की क्षमता होती है। भारत के पास बैलिस्टिक मिसाइल के रूप में पृथ्वी, अग्नि और धनुष मिसाइलें हैं। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के बारे में जानते हैं, जिसने पृथ्वी दो को स्वदेशी तरीके से विकसित किया है। हिंदी में तो आप जो है इसको पढ़ सकते हो, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। इंग्लिश में होगा defence research and development organisation. Bharat की रक्षा से जुड़े अनुसंधान कार्यों के लिए देश की अग्रणी संस्था है। यह संगठन भारतीय रक्षा मंत्रालय की एक आनुषंगिक इकाई के रूप में काम करता है। भारत की डिफेंस पावर को मजबूत बनाने के लिए भारतीय रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन का सबसे बड़ा योगदान है। डीआरडीओ का उद्देश्य भारत को वर्ल्ड क्लास विज्ञान और तकनीकी का मजबूत आधार प्रदान कर डिफेंस सर्विसेज को सुदृढ़ बनाना है। ये आप जो है डीआरडीओ का लोगो देख सकते हो। दोस्तों, प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक जी सतीश रेड्डी, ये आप उनकी फ़ोटो देख रहे हो, ये डीआरडीओ के अभी वर्तमान अध्यक्ष हैं। डीआरडीओ का आदर्श वाक्य है बलस्य मूलम विज्ञानम। डीआरडीओ का गठन हुआ था उन्नीस सौ अट्ठावन में, 1958 में, और इसका जो मुख्यालय है वो दोस्तों डीआरडीओ भवन नई दिल्ली है। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप जो है हमें लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, आप हमें जो है फॉलो भी कर सकते हो, हमारे फेसबुक पेज Pariksha Master को भी ज्वाइन कर सकते हैं। महत्वपूर्ण पीडीएफ के लिए, सभी प्रकार की महत्वपूर्ण पीडीएफ के लिए Pariksha Master के टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आप मुझे पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो Twitter पर at the rate Suresh Jat underscore twenty one पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो। और यूट्यूब पर तो आप देख ही रहे हो, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इन सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करवा दी जाएगी। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।